Discreetness. Dear students, इस मॉड्यूल में हम लैंग्वेज के फीचर्स या करेक्टरिस्टिक्स Discreetness के बारे में बात करेंगे। The sounds we are use in the language are meaningfully distinct, यानी जो भी हम साउंड्स लैंग्वेज में इस्तेमाल करते हैं वो अपने मीनिंग के लिहाज से डिफरेंट होती है, मुमताज़ होती है और इनफरादी होती हैं। तो लैंग्वेज का वो करेक्टरिस्टिक जिसमें हम मुख्तलिफ मतलब लैंग्वेजेस उसके साउंड्स को डिफरेंट अंदाज से हम यूज़ करते हैं वो Discreetness कहलाती है। For example, difference between I short vowel और आई लॉन्ग वावल, हम इन दोनों में कोई इतना ख़ास डिफरेंस तो नहीं है, लेकिन हम जब इनको यूज़ करेंगे तो हम आई शॉर्ट वावल की जगह पे हम आई लॉन्ग वावल यूज़ नहीं कर सकते। तो लैंग्वेज का ये करेक्टरिस्टिक्स है जिसमें साउंड्स को डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट के लिहाज से, यानी साउंड्स को डिफरेंट मीनिंग्स के लिहाज से, यानी उनके साथ डिफरेंट मीनिंग्स अटैच होते हैं, डिफरेंट उनको उनके जब हम यूज़ करते हैं तो उनकी प्लेस बदलने से या उनकी मतलब है साउंड्स बदलने से उनकी वो मीनिंग्स में फ़र्क पड़ जाता है और वो मुमताज़ हो जाते हैं। और इसी तरह ये ऐसे है जैसे साउंड्स है पा, बा, टा एंड डा। तो मतलब ये है कि ये जो करेक्टरिस्टिक्स है जो जिसमें साउंड्स डिस्टिंक्ट साउंड होती हैं लैंग्वेज में इस्तेमाल होती हैं, उनमें आ, ये करेक्टरिस्टिक्स है लैंग्वेज का। और लैंग्वेज की ये प्रॉपर्टी कि जिसमें each sound is treated as different sound, distinct sound, इसको हम Discreetness कहेंगे। और for example English word tin, इसके तीन करेक्टरिस्टिक्स हैं, टी आई एन। अब इन तीनों को हम डिफरेंट अंदाज से जोड़कर इसके डिफरेंट फिर मीनिंग्स और साउंड्स क्रिएट हो जाएंगी। और अगर स्टार्ट में उनको हम ऑर्डर कर सकते हैं, री ऑर्डर कर सकते हैं, हम इनको स्प्लिट अपार्ट कर सकते हैं, तो लैंग्वेज के इस करेक्टरिस्टिक्स की वजह से इनकी साउंड से डिफरेंट मीनिंग्स कन्वे होते हैं। और प्रॉपर्टी ऑफ लैंग्वेज जिसको हम इस यानी डिस्क्रीट हम कहते हैं, और ये इस करेक्टरिस्टिक्स को हम Discreetness कहते हैं।
तो प्रोनाउंसिएशन जो है लैंग्वेज का, अब वो साउंड्स के लिहाज से या फोनीम्स के लिहाज से हम उसको मुख्तलिफ़ अंदाज में उसको हम जोड़ते हैं और ये बैक टू बैक वर्ड्स या साउंड्स में इसमें एक फ़र्क होता है, डिस्टिंक्शन होता है। जैसा कि मैंने अभी द डिफरेंस जो है पा एंड बा साउंड में, पा एंड बा साउंड में इंग्लिश, और uh, इस लिहाज से हमें कहना चाहिए कि लैंग्वेज की जो डिफरेंट मतलब है इसकी साउंड्स हैं उनको उनके मीनिंग्स भी डिफरेंट हैं और उनको डिस्क्रीट कहते हैं, और यही इसकी इस करैक्टरिस्टिक्स को हम डिस्क्रीट कहेंगे because of distinctiveness of each sound. हालांकि उनके साथ सम टाइम उनमें माइनर माइनर डिफरेंस होगा, इसके बावजूद वो उनके मीनिंग्स डिफरेंट होंगे जो उन आ, हर साउंड के साथ अटैच होंगे। तो लैंग्वेज की ये जो करैक्टरिस्टिक्स है, साउंड्स का डिस्टिंक्टिव होना, डिस्क्रीट होना, that is called discreetness.